Dear students, welcome again to the series of the lectures on polymers, inorganic polymers. And in this lecture we will discuss about the classification of silicones. अब हम इस लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं कि सिलिकॉन को हम किस तरीके से क्लासिफाई कर सकते हैं। तो उसको क्लासिफाई करने के डिफरेंट वे हो सकते हैं और क्लासिफिकेशन के बाद हम ये पढ़ेंगे कि जो डिफरेंट टाइप के जो सिलिकॉन्स हैं उनको हम कैसे प्रिपेयर करते हैं और उनके क्या यूज होते हैं। तो ये कवर करेंगे हम इस लेक्चर में about the types of silicones, how they can be prepared and what are their properties and what are their uses, उनके यूजेस क्या है। This is the classification of silicones. So ये सिलिकॉन्स का क्लासिफिकेशन है जिसको अभी मैग्नीफाई करके मैं आपको दिखाऊंगी। ये कंप्लीट क्लासिफिकेशन दिखाने के लिए आपको ये मैंने दूर से दिखाया हुआ है। तो अगर हम देखें क्लासिफिकेशन ऑफ सिलिकॉन्स, अगर आप देखें तो इसको हम दो तरीके से क्लासिफाई कर सकते हैं। देखिए, एक तरीका है on the basis of linkage of tetrahedral units. जो टेट्राहेड्रल यूनिट्स हैं वो किस तरीके से जुड़ी हुई होती हैं उस पर बेस्ड है एक क्लासिफिकेशन। और दूसरा जो क्लासिफिकेशन है वो बेस्ड है on the degree of polymerization and complexity of organic groups. तो दो तरीके का क्लासिफिकेशन हम कह सकते हैं। एक तो on the basis of linkage, tetrahedral units कैसे जुड़ी हुई हैं आपस में। दूसरा जो बेसिस है वो है कि पॉलीमराइजेशन कितना हुआ है एंड कितनी कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्सिटी है ऑर्गेनिक ग्रुप्स में, तो उसके बेसिस पर हम डिवाइड कर सकते हैं। अब हम वन बाय वन पहले हम इसको डिस्क्राइब डिस्कस करेंगे about the on the basis of linkage of tetrahedral units. तो ये फर्स्ट क्लासिफिकेशन है जिसमें हम पढ़ेंगे कि कैसे हम लिंकेज के बेसिस पर सिलिकॉन्स को डिवाइड कर सकते हैं। तो लिंकेज के बेसिस पर हम कैसे डिवाइड कर सकते हैं? हम कह सकते हैं लीनियर टाइप के सिलिकॉन्स। जो पॉलीमर्स होते हैं वो लीनियर टाइप के हो सकते हैं। लीनियर मतलब आप देख सकते हैं चेन टाइप, जहां पर ये इस तरीके से जुड़ा हुआ है कि एक लॉन्ग चेन बना रहा है। इस तरीके से जुड़ेंगे कि एक लॉन्ग चेन का फॉर्मेशन करेगा। अब आप देखिए ये लीनियर की जो यूनिट है वो मेन यूनिट क्या है, देखिए इस तरीके का जो साइलो साइलेनॉल है, ये आपने पहले पढ़ा है। अगर हम क्या लें R two S I C L two, अगर हम इस तरीके का साइलेन लें तो ये साइलेनॉल बनेगा, डाई ऑल, साइलेन डाई ऑल बनेगा। डाई मिथाइल साइलेन डाई ऑल कैसे बनेगा, जब हम लेंगे डाई क्लोरो डाई मिथाइल साइलेन, तो उससे हमें यह मिलेगा। ये जो यूनिट है, अगर ये यूनिट जुड़ेगी तो ये यूनिट कैसे जुड़ सकती है, लीनियरली जुड़ सकती है। तो जो हमें पॉलीमर मिलेगा वो क्या मिलेगा, लीनियर टाइप।
दूसरा, यही यूनिट कैसे जुड़ सकती है, साइक्लिक फॉर्म में भी जुड़ सकती है। तो ये यूनिट साइक्लिक फॉर्म में जुड़ेगी तो क्या बनाएगी, साइक्लिक पॉलीमर। अब ये साइक्लिक पॉलीमर जो होंगे यहाँ पर तीन से छह तक सिलिकॉन एटम जुड़े हुए हो सकते हैं इन साइक्लिक मैनर। और तीसरे तरीके का अगर हम देखें on the basis of linkage of tetrahedral units, तो वो क्या होगा, क्रॉस लिंक्ड। क्रॉस लिंक्ड जो है वो कैसे मिलेगा, जब तीन ओ एच ग्रुप्स प्रेजेंट होंगे। दो ओ एच होंगे तो या तो लीनियर बनेगा या साइक्लिक बनेगा। अगर तीन ओ एच ग्रुप होंगे तो फिर it can form cross linked polymers, क्योंकि जो, जो जुड़ना है दो टेट्राहेड्रल यूनिट का वो इस साइड से भी हो सकता है, इस साइड से भी हो सकता है और इस साइड से भी, तो आपको ज्यादा क्रॉस लिंकिंग मिलेगी। ये देखिए, ये जो ओ है इसके चारों ओ जो है वो क्या हो गए हैं, एक दूसरे से जुड़ गए हैं। यहाँ ये वाला ओ भी इन्वॉल्व है, ये वाला ओ भी इन्वॉल्व है, ये वाला ओ भी इन्वॉल्व है, ये वाला, sorry this is the R group, ये क्या है, आर ग्रुप है। तो इसके जो है वो तीन ओ ग्रुप है, तो तीन साइड से ओ ग्रुप क्या बना सकते हैं, बॉन्डिंग कर सकते हैं। तो ये और ये, ये दूसरे तरीके का है। तो ये देखिए एक दो तीन ओ, एक दो तीन, तो ये इस तरीके से ये इसमें दूसरे तरीके के साइलोल ग्रुप जुड़े हुए हैं साइड में। बट अगर तीन साइड से OH ग्रुप होगा तो ये क्रॉस लिंकिंग बना सकता है, क्योंकि तीन OH जो है वो क्रॉस लिंकिंग कर सकते हैं तीन साइड से। जबकि इस तरीके के साइलेनॉल के केस में क्या होगा कि केवल दो ही बॉन्ड बना सकता है, तो ये ऑक्सीजन के थ्रू जो हम साइलोक्सेन लिंकेज जिसे कहते हैं, तो या तो वो साइक्लिक बना सकता है या वो लीनियर। लेकिन इस केस में वो क्या बना सकता है, आप देख सकते हैं इस केस में वो बना सकता है तीन ओर से ये ऑक्सीजन के थ्रू जुड़ सकता है एंड क्या फॉर्म कर सकता है, siloxanes, and it can form cross linked polymer. तो तीन तरीके के पॉलीमर हैं, linear, cyclic and cross linked on the basis of the unit which is going to polymerize, जो पॉलीमराइज होने वाली है। अगर वो पॉलीमराइजिंग यूनिट में दो OH हैं या दो Cl थे शुरू में तो वो साइक्लिक या लीनियर बनाएगा। अगर तीन OH होंगे तो वो कैसा बनाएगा, क्रॉस लिंकिंग पॉलीमर बनाएगा। अगर हम degree of polymerization and complexity of organic groups के बेसिस पे क्लासिफिकेशन देखें तो इसको हम चार तरीके से डिवाइड कर सकते हैं। पहला जो टाइप है वो है सिलिकॉन फ्लूइड्स और ऑयल्स। जैसा नाम से आपको लग रहा है कुछ इसकी जो प्रॉपर्टी होगी लिक्विड टाइप होगी, ठीक है। इसमें जो है वो स्ट्रेट चेन पॉलीक्सेन पॉलीसाइलोक्सेन्स होंगे, स्ट्रेट चेन टाइप का होगा, और जो यूनिट्स हैं लगभग 50 से 200 यूनिट तक इसमें होगी। और इन सभी टाइप के जो हम सिलिकॉन्स पढ़ रहे हैं सब में आर ग्रुप क्या है, सी एस थ्री के बारे में हम स्टडी कर रहे हैं इनमें। तो यहाँ पर भी आर ग्रुप क्या होगा, सी एस थ्री ग्रुप। तो ये है सिलिकॉन फ्लूइड्स और ऑयल्स, इनके बारे में हम अभी डिटेल में पढ़ेंगे। अभी हम केवल इनके, इनकी केवल क्लासिफिकेशन के बारे में स्टडी कर रहे हैं।
ये दूसरे तरीके के ऑर्गेनोसिलोक्सेन्स हैं पॉलीमराइजेशन के बेसिस पे, जिनको हम कहते हैं गम्स, या ये हाई पॉलीमर ऑर्गेनोसाइलोक्सेन्स कहलाते हैं। ये भी स्ट्रेट चेन होते हैं, लेकिन एंड जो है वो ब्लॉक्ड बाय कैटालिस्ट, जो इनका एंड होता है वो कैटालिस्ट से ब्लॉक कर दिया जाता है। तो ये गम, ये ऑर्गेनोसाइलोक्सेन गम्स हैं। तीसरा जो क्लास है इसका सिलिकॉन रबर्स, या इनको इलास्टोमर्स भी कहते हैं। तो जैसे जैसे हम फ्लूट से गम की ओर गए, फिर रबर की ओर गए, तो हम ये देखेंगे कि जो उसकी जो जो लिंकिंग की प्रवृत्ति है वो बढ़ती जाएगी। तो यहाँ पर आप देखिए इसमें भी सिलिकॉन हो सकता है, कार्बन हो सकता है, एच हो सकता है, ओ हो सकता है, लेकिन क्या होगी, क्रॉस लिंकिंग स्टार्ट हो गई। जबकि फ्लूइड्स में और गम्स में क्या था, लॉन्ग चेन पॉलीमर्स थे, लेकिन यहाँ पर क्या है, लिंकिंग, क्रॉस लिंकिंग होगी और ये पॉलीमर थोड़े और हार्डर होंगे as compare to fluids and gums. चौथे तरीके के जो सिलिकॉन्स होंगे वो होंगे सिलिकॉन रेजिन्स। ये सिलिकॉन रेजिन्स देखिए यहाँ पर आते आते हाई क्रॉस लिंकिंग होगी, बहुत क्रॉस लिंकिंग इसमें होगी, और जो इनकी डेंसिटी है, जो क्रॉस लिंकिंग की डेंसिटी है वो सिलिकॉन रबर से भी ज्यादा होगी। तो ये सबसे ज्यादा क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर्स हैं जिनको हम सिलिकॉन रेजिन कहते हैं। अब हम इन जो चार तरीके के हमने जो सिलिकॉन्स पढ़े, सिलिकॉन फ्लूइड्स या silicone oils, then silicone gums, then silicone rubber and silicone resin, इनको हम अब इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे हर एक के बारे में कि कैसे उसको सिंथेसाइज करते हैं, क्या उसकी केमिकल प्रॉपर्टी होती है और उनको किस तरीके से हम यूज कर सकते हैं। अब हम उन चारों को पढ़ने से पहले, चारों टाइप्स ऑफ सिलिकॉन्स को पढ़ने से पहले हमें कुछ एक मेथड पढ़ना होगा कि कैसे इनको सिंथेसाइज किया जाता है। तो दो, क्योंकि जो silicone fluids and silicone gums हैं उनका एक स्पेशल मेथड है बनाने का, और उसमें जो मेथड इन्वॉल्व होता है वो है रिंग ओपनिंग पॉलीमराइजेशन, जिसको हम आरओपी कहते हैं, एंड इक्विलिब्रेशन ऑफ साइक्लोसिलोक्सेन्स। तो ये एक मेथड है जिसके थ्रू हम सिलिकॉन ऑयल्स या सिलिकॉन गम्स को बनाते हैं, और इस मेथड को हमें पहले पढ़ना होगा कि ये मेथड एक्चुअली है क्या, ring opening polymerization and equilibration of cyclosiloxanes. इस मेथड में क्या करते हैं, जो साइक्लिक पॉलीमर है एंड जो लीनियर पॉलीसाइलोक्सेन्स हैं, साइक्लिक या लीनियर, इनको क्या कर सकते हैं, हीट कर सकते हैं। अगर हमने साइक्लिक पॉलीमर को हीट किया, या तो उसको एसिड के साथ ट्रीट किया या उसको बेस के साथ ट्रीट किया, तो क्या होगा, जो साइक्लिक एंड लीनियर पॉलीमर्स हैं वो स्पीसीज एक दूसरे के इक्विलिब्रियम में रहेंगी। तो अगर हम एक साइक्लिक पॉलीमर ले लें, उस साइक्लिक पॉलीमर को हम हीट करें, या उसको ट्रीट करें एसिड के साथ, या उसको ट्रीट करें बेस के साथ, तो क्या होगा, वो किसमें कन्वर्ट होगा, लीनियर में। फिर लीनियर किसमें कन्वर्ट होगा, साइक्लिक में। तो ऐसे साइक्लिक और लीनियर स्ट्रक्चर के बीच में क्या होगा, एक इक्विलिब्रियम सेट हो जाएगा। लेकिन कंडीशंस हैं, कंडीशंस क्या है, हीटिंग या बेसिक मीडियम या एसिडिक मीडियम। तो एक cyclic polymer will remain in the equilibrium with its linear species. Number one बात समझ में आ गई होगी आपको कि इन प्रेजेंस ऑफ एसिड और इन प्रेजेंस ऑफ बेस और हीटेड, ये क्या करेगा, ये इक्विलिब्रियम में ले आएगा cyclic polymer and linear polymer को। अब देखिए ये जो प्रोसेस है, प्रोसेस क्या है, जो इक्विलिब्रियम की प्रोसेस है in between cyclic and linear polymer, it is simultaneous cleavage and reformation of siloxane bonds. Actual में होता क्या है, एक समय में क्लीवेज भी होता है। क्लीवेज किसमें होगा, साइक्लिक वाले में। किसका, एस आई ओ बॉन्ड का। एस आई ओ बॉन्ड का जो क्लीवेज है वो तो साइक्लिक में होगा। उसी समय जो लीनियर है उसमें क्या होगा, वो बॉन्ड, जो बॉन्ड है फॉर्म भी हो जाएगा। लीनियर में साइक्लिक जो बॉन्ड है वो साइक्लोक्सेन बनने लग जाएगा और यहाँ पर क्या होगा, जो साइक्लिक में है वो क्लीवेज होने लगेगा, एक साथ होगा। तो क्या होगा, इसको हम कहते हैं इक्विलिब्रेशन और इक्विलिब्रियम ऑफ साइक्लोपॉलीसाइलोक्सेन्स। जो साइक्लोपॉलीसाइक्लोक्सेन्स होते हैं उनमें साइमल्टेनियसली क्या होता है, एक साथ क्या होगा, क्लीवेज भी होगा साइलोक्सेन बॉन्ड्स का और फॉर्मेशन भी होगा। इसलिए चेन और जो, जो साइक्लिक है उसके बीच में क्या होता है, एक इक्विलिब्रियम होता है। तो ये क्या है एक्चुअल में general method of preparing straight chain silicones. तो ये एक मेथड है सिलिकॉन्स को प्रिपेयर करने का, और वो दो इसमें सिलिकॉन्स मेन जो है इसमें हम सिलिकॉन्स गम्स बनाते हैं इस मेथड से। तो इस मेथड से बनाते हैं, इसलिए हमें जानना जरूरी है कि एक्चुअल में ये मेथड में होता क्या है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इस मेथड को अगर आप देखें तो मैंने लिखा है एसिड कैटालाइज्ड रिंग ओपनिंग। तो कैसे एसिड की प्रेजेंस में साइक्लिक जो पॉलीसाइलोक्सेन्स होते हैं उनमें रिंग ओपनिंग होती है और वो चेन स्ट्रक्चर के साथ इक्विलिब्रियम में रहते हैं, ये हम इस मेथड में देखेंगे। तो आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी वन बाय वन कि ये कैसे होता है और उसके बाद पॉलीमराइजेशन कैसे होता है। ये देखिए, ये जो है साइक्लिक पॉलीसाइलोक्सेन है। साइक्लिक साइक्लोपॉली साइलोक्सेन में आप देखिए चार सिलिकॉन वाला हमने साइक्लिक पॉलीसाइलोक्सेन लिया है। इस साइक्लिक पॉलीसाइलोक्सेन की रिएक्शन जब एसिड से करेंगे तो ये एसिड से रिएक्शन करने के बाद आप देखेंगे ये H तो इस O के साथ जुड़ जाएगा और X SI के साथ जुड़ेगा और ये बॉन्ड क्लीवेज हो जाएगा SiO। और जब ये SiO bond cleavage होगा तो आप देखेंगे एक लीनियर पॉलीमर हमें मिलेगा। SI के साथ X जुड़ जाएगा और O के साथ H जुड़ जाएगा, तो इन दोनों के बीच में जो बॉन्ड था वो टूट गया।
और ये है फॉरवर्ड डायरेक्शन में रिएक्शन। और अगर इसी की हम देखें तो ये इक्विलिब्रियम में रहता है linear structure with cyclic structure. क्या होगा कि ये जो H है और X है फिर निकल जाएगा और इन ये दोनों फिर से जुड़ जाएंगे। तो ये दोनों इक्विलिब्रियम में रहते हैं। जब एक एसिड हम यूज करेंगे तो इन दोनों के बीच में क्या होगा, इक्विलिब्रियम होगा। अब इसमें आगे पॉलीमराइजेशन कैसे होगा, ये यानी साइक्लिक जो है वो इन प्रेजेंस ऑफ एसिड वो किसमें कन्वर्ट हो जा रहा है, लीनियर पॉलीमर में। अब ये लीनियर पॉलीमर देखिए, इसमें भी चार ऐसा ही है, तीन ये है और एक ये है, बिल्कुल यही है। अब ये इसके पास क्या है, ये साइक्लिक पॉलीमर भी है यहाँ पर प्रेजेंट, तो ये क्या कर सकता है, दो रूट के थ्रू पॉलीमराइजेशन कर सकता है। एक तो ये रूट है और एक दूसरा रूट ये है। तो पहले रूट को अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर एडिशन पॉलीमराइजेशन हो सकता है। तो यहाँ पर ये जो सेकंड जो कंपाउंड बना है ये फर्स्ट कंपाउंड के साथ रिएक्ट कर सकता है, क्योंकि रिएक्शन मिक्सचर है फर्स्ट कंपाउंड है। तो ये इसको फिर से क्या मिल सकता है, SiO bond यहाँ प्रेजेंट है, तो ये साइक्लिक पॉलीसाइलोक्सेन के साथ रिएक्ट करके इस तरीके का कंपाउंड बना सकता है। देखिए यहाँ पर अब कितनी यूनिट हो गई, seven plus one eight, eight S I, और ये क्या है, यहाँ पर चार एस आई है और यहाँ पर भी चार एस आई है। तो ये साइक्लिक पॉलीसाइलोक्सेन के साथ रिएक्शन के बाद ये एडिशन पॉलीमराइजेशन के थ्रू ये प्रोडक्ट दे सकता है। दूसरा जो प्रोडक्ट हमें मिल सकता है वो वो रूट टू के थ्रू मिल सकता है। वहां पर हाइड्रोलिसिस एंड कंडेंसेशन होगा। एक्चुअली इस वाले रूट में क्या हो सकता है कि ये जो जो सेकंड वाला कंपाउंड है ये पहले हाइड्रोलाइज हुए, हाइड्रोलाइज होने के बाद ये यहां से एच एक्स माइनस कर दे, एच जो है वो इससे रिएक्ट करे और ये एच एक्स बना दे और ये इस तरीके का एक कंपाउंड बना दे जहां पर चार सिलिकॉन है, ये इसमें कन्वर्ट हो गया। ये दोनों इक्विलिब्रियम है। एक्चुअली आप देखिए सब जगह इक्विलिब्रियम का साइन है। उसके बाद जो है ये कंडेंस हो और ये कंडेंस होके ये पॉलीमराइजेशन करे। यहाँ पर चार यूनिट है एसआई की, यहाँ पर कितनी होगी, आठ यूनिट। तो ये रूट है सिंथेसिस का सिलिकॉन्स के, साइलोक्सेन्स के, जहां पर आप देख रहे हैं cyclic and linear they are in equilibrium due to presence of this acid. इस एसिड की प्रेजेंस में दोनों एक दूसरे के साथ इक्विलिब्रियम में है। ये जो ओपन चेन है ये फिर क्या करता है, दो रूट के थ्रू पॉलीमराइजेशन कर सकता है। एक रूट है एडिशन पॉलीमराइजेशन, एक है कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन। ये सब ये सब तरीके के जो प्रोसेस है होते हैं, ये एक साथ होते रहते हैं। तो जो पॉलीमर बनेगा वो लीनियर बनेगा। आप देख सकते हैं इसमें लीनियर टाइप के पॉलीमर का फॉर्मेशन होगा। This is the another method for equilibration and reformation of SiO bond. तो या ये दूसरा मेथड है जहां पर बेस की प्रेजेंस में रिंग ओपनिंग होती है, base catalysed ring opening of cyclic polysiloxanes, जहां पर आप देखेंगे बेस की प्रेजेंस में किस तरीके से पॉलीमराइजेशन होता है वो मैं आपको बताऊंगी।
इस तरीके के रिंग ओपनिंग प्रोसेस में आप देखिए ये एक साइक्लिक पॉलीसाइलोक्सेन है और जब इसकी रिएक्शन हम एक बेस से कराएंगे, जब एक बेस रिएक्ट करेगा तो अगेन ये जो के है वो ऑक्सीजन से जुड़ेगा और O H minus S I से जुड़ेगा और ये बॉन्ड क्लीवेज हो जाएगा। तो ये जो साइक्लिक पॉलीमर है, ये साइक्लिक जो पॉलीसाइलोक्सेन है वो किस, किस में कन्वर्ट हो रहा है, ओ, चेन में, ओपन चेन कंपाउंड में कन्वर्ट हो रहा है। यहाँ पर आप देखिए तीन S I and one S I, four S I unit से हैं। तो ये cyclic and this linear they are in equilibrium with each other. ये भी होता है इक्विलिब्रियम में, ये भी प्रेजेंट होगा, लेकिन in presence of potassium hydroxide ये साइक्लिक किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, लीनियर में। अब ये लीनियर के पास ये उपलब्ध है, यहाँ पर बहुत सारे ये ऐसे साइक्लिक पॉलीसाइलोक्सेन्स होंगे, तो ये इससे रिएक्ट करेगा। साइक्लिक से जब रिएक्ट करेगा तो देखिए चार यूनिट तो यहाँ है, तीन और एक चार एसआई यूनिट, चार यूनिट यहाँ है, तो टोटल कितनी जनरेट हो जाएंगी, सेवन प्लस वन एट। तो अब इस तरीके से आप देखेंगे पॉलीमर जनरेट होगा और ये फिर से किससे रिएक्ट करेगा, इससे फिर रिएक्ट करके पॉलीमराइजेशन चेन को बढ़ाएगा आगे। तो ये आप देख सकते हैं इस तरीके से एक साइक्लिक जो पॉलीसाइलोक्सेन है वो किस तरीके से एक पॉलीमर का फॉर्मेशन कर सकता है इन प्रेजेंस ऑफ बेस। और इससे पहले हमने पढ़ा था इन प्रेजेंस ऑफ एसिड वो किस तरीके से किस में कन्वर्ट हो सकता है, एक पॉलीमर में। और किस में कन्वर्ट होता है कि साइक्लिक जो है वो एक लॉन्ग चेन, ओपन चेन जो पॉलीमर है, जो लीनियर पॉलीमर है, उसमें कन्वर्ट हो रहा है। Now we will discuss about the silicon fluids और लिक्विड्स और ऑयल्स। अब हम सिलिकॉन्स की पहली कैटेगरी को डिस्कस करेंगे, जिन्हें हम सिलिकॉन फ्लूइड्स या हम उनको सिलिकॉन लिक्विड्स भी कह सकते हैं या सिलिकॉन ऑयल्स भी कह सकते हैं। तो ये किस तरीके की प्रॉपर्टी इनकी होती है और इनको हम कैसे सिंथेसाइज कर सकते हैं और उनका यूज क्या है, कैसे हम उनको यूज कर सकते हैं, उसको हम डिस्कस करेंगे। ये जो सिलिकॉन फ्लूइड्स होते हैं ये क्या होते हैं, देखिए लीनियर पॉलीसाइलोक्सेन्स, लीनियर होते हैं। ये हमने पहले भी देखा था, उसी की बेसिस पर इनका क्लासिफिकेशन हुआ है क्योंकि ये लीनियर होते हैं और इनमें जो यूनिट्स जो पॉली जो साइलोक्सेन्स की होती हैं वो 50 से 200 यूनिट तक हो सकती हैं। ओके, और अगर हम इसका प्रिपरेशन देखें तो ये हम कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं, hydrolysis of a mixture of this is dichloro dimethyl silane and chloro triethyl silane. तो अगर हम दोनों का मिक्सचर लें तो इन दोनों के मिक्सचर के हाइड्रोलिसिस से हमें क्या मिलेंगे, सिलिकॉन फ्लूइड्स। और अगर इनका कॉमर्शियल प्रोडक्शन करना चाहें तो कॉमर्शियल प्रोडक्शन कैसे होगा, कॉमर्शियल प्रोडक्शन का ये मेथड है जहां पर टेट्राक्लिस साइक्लोडाइमिथाइल लेंगे साइलोक्सेन, जो भी आपने इससे पहले देखा था, जो साइक्लिक पॉलीसाइलोक्सेन था उसको लेंगे और उसमें हेक्सामिथाइल डाइसाइलोक्सेन मिलाएंगे। तो ये जब दो डाइसाइलोक्सेन मिलेंगे तो ये क्या बनाएंगे, सिलिकॉन फ्लूइड्स या सिलिकॉन ऑयल्स या सिलिकॉन लिक्विड्स। ये कॉमर्शियल मेथड है, हाई लेवल पर यूज किया जाएगा जब हमें बहुत सारा अमाउंट चाहिए। और ये क्या करेगा, जो टेट्राकिस साइक्लोडाइमिथाइल है ये क्या प्रोवाइड करेगा, chain building units, chain chain जो है वो इसी के थ्रू बनेगी। और जो हेक्सा मिथाइल डाइसाइलोक्सेन है ये क्या करेगा, चेन की लेंथ को कंट्रोल करेगा, इसलिए हम इसको ऐड करते हैं। तो ये दोनों ऐड करके हमें क्या मिलेंगे, सिलिकॉन फ्लूइड्स। अब अगर हम इसकी प्रॉपर्टी देखें तो हम ये देखेंगे कि ये क्या होते हैं, ये देखिए विस्कस होते हैं। ये किससे ज्यादा विस्कस होते हैं, वाटर से है तो फ्लूइड, लेकिन वाटर से लगभग thirty thousand times they are more viscous. अगर हम इनका बॉइलिंग पॉइंट देखें तो बॉइलिंग पॉइंट जो है इनका एंड विस्कोसिटी वो किस पर डिपेंड करती है, चेन लेंथ पर। जैसे जैसे चेन लेंथ बढ़ेगी वैसे वैसे बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ेगा, क्योंकि मॉलिक्यूलर वेट बढ़ेगा और उसकी विस्कोसिटी भी बढ़ेगी। और इनकी जो प्रॉपर्टीज अगर हम देखें, they are inert non toxic materials. ये क्या होते हैं, inert and non toxic materials होते हैं। इसलिए अभी हम देखेंगे कि इनका यूज कहाँ कहाँ पर कर सकते हैं। उससे पहले हम स्टडी करेंगे उसके मेथड ऑफ प्रिपरेशन की। So this is the method of preparation of silicone liquids और फ्लूइड्स और ऑयल्स, इनको हम सिलिकॉन ऑयल्स भी कहते हैं। कैसे प्रिपेयर करते हैं, देखिए ये है टेट्राक्रिस साइक्लोडाइमिथाइल साइलोक्सेन, ये अगेन वही साइक्लिक स्ट्रक्चर है। इस साइक्लिक की जब रिएक्शन करते हैं हेक्सामिथाइल डाइसाइलोक्सेन, ये हेक्सामिथाइल डाइसाइलोक्सेन कहाँ से आया, ये कैसे बना है, जब दो यूनिट किसकी मिली होंगी, जो ट्राईमिथाइल साइने साइलेडाइनो साइलेनॉल की जब मिली होंगी तब ये बना होगा। वो क्या था, देखिए तीन सी एल और एक ओ एच, जब ये दूसरे यूनिट से रिएक्ट करेगा तो ये बनाएगा हेक्सामिथाइल डाइसाइलोक्सेन, और जब इन दोनों की रिएक्शन बनाएंगे करेंगे तो क्या मिलेगा, H two S O four की प्रेजेंस में, then we will get silicone oil. और इसको देखिए आप, सिलिकॉन ऑयल जो है वो लेंथ कितनी भी हो सकती है, ट्वेल्व इसलिए लिखा है क्योंकि इस केस में ये ये तीन यूनिट अगर ऐड होती हैं तो ये क्या हो जाएगा ट्वेल्व, एक में कितनी चार सी एल है, एस आई है, तो ये कितनी हो जाएगी ट्वेल्व। तो ऐसी यूनिट अगर जुड़ती जाएंगी तो फिर ये इसकी लेंथ बढ़ती जाएगी। तो जब इन दोनों को मिलाएंगे तो हमने ट्वेल्व वाली दिखाई, ऐसी यूनिट्स ट्वेल्व की जगह पर पचास से दो सौ तक यूनिट इसमें ऐड हो सकती हैं। तो ये एक लीनियर पॉलीमर है जो ये बनेगा, इसको हम कहेंगे सिलिकॉन फ्लूइड। अब हम देखते हैं कि सिलिकॉन फ्लूइड्स कहाँ कहाँ पर यूज हो सकते हैं। तो सिलिकॉन फ्लूइड कहाँ पर यूज हो सकते हैं, they can be used as insulating materials such as capacitors, transformer, compressible fluids and liquid lubricants. ये लिक्विड लुब्रिकेंट्स की तरह भी यूज किए जा सकते हैं। इंसुलेटिंग मटेरियल है क्योंकि ये नॉन रिएक्टिव है और नॉन टॉक्सिक है, इनको जो है लुब्रिकेंट की तरह यूज कर सकते हैं।
और क्या प्रॉपर्टी है? एक्चुअली जो सिलिकॉन्स होते हैं they are water repellent quality रखते हैं, तो इनको वाटर रिपेलेंट की तरह यूज कर सकते हैं for treating building, glasswares and fabrics. तो वाटर रिपेलेंट की तरह ही एक्ट करते हैं ताकि पानी जो है वो जैसे हमारे घरों में भी लीक करता है तो वहां पर भी हम इसको ऐड कर सकते हैं क्योंकि वाटर रिपेलेंट की तरह एक्ट करता है। Lubricating oil for light duty applications, जैसे गियर बॉक्सेस होते हैं स्कूटर्स में और जो हमारी गाड़ियां होती हैं उनमें गियर बॉक्सेस होते हैं, वहां पर लुब्रिकेटिंग ऑयल्स की तरह इनको यूज कर सकते हैं क्योंकि ये है इनऑर्गेनिक ऑयल्स, नॉन टॉक्सिक हैं और लॉन्ग चेन कंपाउंड्स हैं, तो इनको लुब्रिकेटिंग ऑयल्स की तरह यूज कर सकते हैं। और देखिए इनको एंटी फोमिंग एजेंट की तरह यूज कर सकते हैं, एंटी फोमिंग ताकि फोम ना बने। In sewage disposal, textile dyeing and beer making, इनमें यहाँ पर ये एंटी फोमिंग एजेंट की तरह एक्ट करते हैं। हीट ट्रांसफर मीडिया की तरह एक्ट करते हैं और ये बड़े इंपॉर्टेंट जो इंग्रेडिएंट्स हैं ऑफ मेकअप का जो सामान होता है उसके बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट जैसे लिपस्टिक है, शैम्पूज हैं, कॉस्मेटिक फॉर्मुलेशंस हैं, वहां पर भी इनको यूज किया जाता है। किसको? सिलिकॉन फ्लूइड्स को। तो एक वाइड रेंज ऑफ यूजेज हैं सिलिकॉन फ्लूइड्स के। डिफरेंट इंडस्ट्रीज आपने देख ली, तरह तरह की इंडस्ट्रीज में इसका यूज हो सकता है। दूसरे तरीके जो सिलिकॉन्स हैं वो हैं सिलिकॉन गम्स। तो सिलिकॉन गम्स या इनको हम कहते हैं पॉलीमिथाइल हाइड्रोसाइलोक्सेन्स। तो ये सिलिकॉन गम्स हैं। सिलिकॉन गम्स दूसरी कैटेगरी है सिलिकॉन्स की, जिसमें हम देखेंगे कि अगेन क्या होते हैं, लीनियर Polymers का फॉर्मेशन होता है। और वो कैसे होता है वो मैंने आपको जो मेथड बताया था वो बताया था, जहां पर इक्विलिब्रेशन होता है in between cyclic and linear structure. तो वो मेथड को हम एडॉप्ट करते हुए सिलिकॉन गम्स का फॉर्मेशन करते हैं। पहले हम इसके कुछ प्रॉपर्टीज देख लें कि कैसी क्या क्या इसकी प्रॉपर्टीज होती हैं। जो सिलिकॉन गम्स होते हैं ये हाई मॉलिक्यूलर मास ऑर्गेनोसाइलोक्सेन्स हैं। हाई मोलर मास होता है इनका। किनकी कंपैरिजन में अगर हम सिलिकॉन फ्लूइड्स को देखें तो उनका लो मोलर मास होता है, इनका हाई मोलर मास होता है। मतलब यहाँ पर जो चेन लेंथ होगी वो लंबी होगी। और ये prepared by equilibria and ring opening polymerization of cyclo siloxanes. ये आपको मैंने पहले बता दिया कि कैसे बनाए जाते हैं इक्विलिब्रिएशन प्रोसेस या and ring opening polymerization of silo cyclo siloxanes के प्रोसेस से ये बनाए जाते हैं। जो रेट ऑफ पॉलीमराइजेशन होता है, जब ये बनते हैं तो रेट ऑफ पॉलीमराइजेशन किसके साथ बढ़ता है? अगर हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो पॉलीमराइजेशन का रेट भी बढ़ता जाएगा। और ये स्ट्रेट चेन Polymers होते हैं, लेकिन ये क्या होते हैं, end blocked by base catalyst. Base catalyst की के कारण ये क्या होते हैं, एंड ब्लॉक्ड होते हैं। तो ये डिफरेंस है, आप देखेंगे अभी कि ये डिफरेंस है सिलिकॉन फ्लूइड और गम में कि सिलिकॉन जो फ्लूइड है वो लो मॉलिक्यूलर मास वाले हैं, जो पॉलीमर है लीनियर है लेकिन लो मॉलिक्यूलर मास वाले हैं। ये जो है हाई मॉलिक्यूलर मास वाले हैं और इनको प्रिपरेशन का मेथड बिल्कुल अलग है। इसमें हम equilibration and ring opening polymerization method use करते हैं सिलिकॉन गम्स के लिए। जो रेट ऑफ पॉलीमराइजेशन है वो टेम्परेचर के साथ इंक्रीज होता है और आप देखेंगे जो इसका एंड होता है, पॉलीमर का एंड जो है वो ब्लॉक होता है बेस कैटालिस्ट के थ्रू। ये देखिए, ये मेथड मैं आपको बुक से दिखा रही हूँ। अब यहाँ पर देखिए कि ये जो है ये वही साइक्लो साइलोक्सेन है जो हमने पहले भी दिखाया था, जहां पर एसआई की चार यूनिट थी। तो इन्होंने साइक्लिक को इस तरीके से दिखा दिया। हम साइक्लिक को वैसे भी दिखा सकते थे जैसे हमने पहले दिखाया था। इससे पहले जो हमने दिखाया था साइक्लिक फॉर्म में दिखाया था, S I O S I O S I, ऐसे हम साइक्लिक बना सकते हैं या हम इसको ऐसे दिखा सकते हैं। अब देखिए इन प्रेजेंस ऑफ KOH हमने मेथड पढ़ा है, इन प्रेजेंस ऑफ KOH ये जो साइक्लिक जो पॉलीसाइलोक्सेन है ये क्या होगा, इस लीनियर के साथ इक्विलिब्रियम में आ जाएगा। आपने देखा जो K है वो कहाँ बाइंड हो जाएगा, O के साथ, और जो OH है वो कहाँ बाइंड हो जाएगा, SI के साथ। तो ये ओपन हो गया, क्लियर है। ये हम मेथड पहले पढ़ चुके हैं इक्विलिब्रिएशन का, वहां से आप फिर से देख सकते हैं। ये आप देखिए कि ये ये साइक्लिक साइलोक्सेन है और ये किसके साथ इक्विलिब्रियम में आएगा, लीनियर। इसने क्या बना दिया, लीनियर। अब देखिए जो लीनियर साइलोक्सेन, जो पॉलीसाइलोक्सेन जो आया, इसने फिर से किससे रिएक्ट करी, साइक्लिक वाले से। ये देखिए साइक्लिक वाले से फिर रिएक्ट कर दिया। यहाँ भी चार सिलिकॉन है, तीन और एक चार, देखिए चार, यहाँ पर चार सिलिकॉन है। अब ये पूरी जो जो बना, जो प्रोडक्ट बना, जो लीनियर, उसने इसके साथ फिर रिएक्शन किया। देखिए इसने इसके साथ रिएक्शन किया। इसमें कितनी यूनिट है, चार सिलिकॉन की, तो चार और चार मिल जाएंगे तो कितनी बन जाएंगी, आठ। देखिए सेवन ये है और एक ये, सात एक आठ बन गई। तो ये साइक्लाइजेशन का प्रोसेस जो है वो चल, देखिए साइक्लाइजेशन के बाद जो लीनियर पॉलीमर फॉर्मेशन है वो होता जाएगा। आप देखिए ये बना, ये सात से फिर इसने रिएक्शन करी तो ये ट्वेल्व वाला बन गया, फिर ट्वेल्व वाले ने इसके साथ रिएक्शन करी तो ये सिक्सटीन वाला बन गया। तो ऐसे ऐसे आप देखेंगे ये पॉलीमर जो बनता जाएगा, जो क्या होगा, लीनियर चेन। तो ये जो फॉर्मेशन है वो एक किसका है, ये एक आ, सिलिकॉन गम का है, जहां पर आप देखेंगे, देखिए एक साइड इसकी क्या हो गई, प्रोटेक्ट। जो एक साइड है यहां से कोई रिएक्शन नहीं होगी, जो रिएक्शन हो रही है वो दूसरी साइड से होगी, ठीक है, यहां से होगी। ये साइड प्रोटेक्ट हो गई है और इसके बाद यहां से ये चेन का प्रोपागेशन होता रहेगा। तो ये क्योंकि हम पहले बता चुके हैं इसलिए मैंने आपको इसको बुक से, बुक से समझाना उचित समझा। इसलिए आप देख सकते हैं कैसे हम सिलिकॉन गम की प्रिपरेशन कर सकते हैं। एक साइक्लिक पॉली साइलोक्सेन लेंगे, उसको KOH उसके साथ ट्रीट कराएंगे तो वो इक्विलिब्रेशन में आ जाएगा लीनियर के साथ। वो लीनियर फिर आगे क्या करेगा, विद the cyclic पॉलीसाइलोक्सेन के साथ क्या करेगा, रिएक्शन करके पॉलीमर चेन को बढ़ाता जाएगा। So this is the method of preparation of, this is for silicone gums. Silicone gums के अगर यूजेस देखें तो इनके यूजेस क्या हैं, they can use as lubricants, anti foaming agents होते हैं और टेक्सटाइल इंडस्ट्री में इनका यूज होता है। जो सिलिकॉन गम्स होते हैं इनके यूजेस हैं as a lubricant, as anti foaming agent and in textile industry. तो ये इसके यूजेस हैं। अब नेक्स्ट जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे सिलिकॉन रबर और इलास्टोमर्स के बारे में। ये है सिलिकॉन रबर्स या इलास्टोमर्स। जैसे कि आपको नाम से ही पता चल रहा है, थोड़ा सा इनमें जो सॉलिड नेचर है वो इनका थोड़ा बढ़ेगा in comparison to fluids and gums, इनका सॉलिड नेचर बढ़ेगा और ये रबर की तरह या इलास्टोमर्स की तरह एक्ट करेंगे। तो इनकी क्या क्या प्रॉपर्टीज होगी उसको वन बाय वन हम देखते हैं। ये जो पॉलीमर्स हैं ये silicon, carbon and hydrogen oxygen से बनेंगे और ये स्पेशलिटी क्या है, ये क्रॉस लिंकिंग पॉलीमर्स। देखिए यहाँ से क्रॉस लिंकिंग स्टार्ट हो गई। इससे पहले जो आपने देखे थे वो लीनियर टाइप के पॉलीमर्स थे, यहाँ पर क्या है क्रॉस लिंकिंग पॉलीमराइजेशन स्टार्ट हो जाएगा। अगर सिंपल मेथड ऑफ प्रिपरेशन देखें तो हम ये देखेंगे कि इसमें क्या क्या चीजें हमें चाहिए। पॉलीसाइलोक्सेन गम चाहिए, फिलर चाहिए, क्रॉस लिंकिंग एजेंट चाहिए, ठीक है, और कुछ एडिटिव्स चाहिए। पॉलीसाइलोक्सेन गम हम लगभग हंड्रेड पार्ट्स लेते हैं। फिलर हम कितना लेते हैं, ट्वेंटी टू फिफ्टी पार्ट्स इसका हम क्या लेते हैं फिलर, जैसे S I O two use किया जाता है। क्रॉस लिंकिंग एजेंट सिक्स पार्ट होता है। जो क्रॉस लिंकिंग एजेंट यहाँ पर यूज किया जाता है वो होता है बेंजोइल परऑक्साइड, और कुछ एडिटिव्स यूज किए जाते हैं। इस तरीके से हम क्या करते हैं, इसकी प्रिपरेशन करते हैं। तो इसका मैं आपको स्कीम दिखाऊं कि किस तरीके से हम इसकी प्रिपरेशन कर सकते हैं। हमने कहा कि यहाँ पर जो हम यूज करेंगे सिंथेसिस में यूज करेंगे पॉलीसाइलोक्सेन गम होगा, फिलर्स होंगे और क्रॉस लिंकिंग एजेंट होगा और एक एडिटिव होगा। तो ये क्या है, बेंजोइल पेरोक्साइड क्या है, एक क्रॉस लिंकिंग एजेंट। तो ये क्रॉस लिंकिंग एजेंट क्या करेगा, सबसे पहले ये एक्ट करेगा बेंजोइल पेरोक्साइड पर। जब एच न्यू, जब फोटॉन्स गिरेंगे या इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, ये फ्री रेडिकल में कन्वर्ट हो जाएगा। ये किसकी तरह एक्ट कर रहा है, क्रॉस लिंकिंग एजेंट है ये। तो सबसे पहले ये एक्ट करेगा, इस पर जो, जो सनलाइट है वो एक्ट करेगी और ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, फ्री रेडिकल्स में। अब ये जो फ्री रेडिकल बना, ये फ्री रेडिकल किससे रिएक्ट करेगा, जो हमने क्या लिया है वहां पर, हमने पॉलीसाइलोक्सेन लिया हुआ है, उस पॉलीसाइलोक्सेन के साथ ये फ्री रेडिकल रिएक्ट करेगा और रिएक्ट करके ये क्या बना देगा, एक देखिए इसने बेंजोइक एसिड निकाल दिया और एक रेडिकल में इसको कन्वर्ट कर दिया, फ्री रेडिकल में कन्वर्ट कर दिया इसको, किसको, जो पॉलीसाइलोक्सेन हमने लिया हुआ था उसको फ्री रेडिकल में कन्वर्ट कर दिया। ये देखिए यहाँ पर एक फ्री रेडिकल बन गया और एक ये एसिड जो है वो बाहर निकल गया। तो ये स्ट्रक्चर फॉर्म होगा।
अब देखिए ये जो फ्री रेडिकल फॉर्म हुआ, ये फ्री रेडिकल फॉर्म हुआ, ये जो फ्री रेडिकल फॉर्म हुआ इसने फिर से किससे रिएक्शन करी, किससे रिएक्शन करी, एक तो इस फ्री रेडिकल से और दूसरा एक यूनिट इसने और ले ली किसकी, पॉलीसाइलोक्सेन की। और उसको लेने के बाद फिर ये दोनों कैसे जुड़ेंगे, देखिए ये क्या काम कर रहा है, ये क्योंकि इसको इसको रेडिकल में बदला है तो अब इस जगह पर क्या हो सकता है, दूसरी मोइटी जुड़ सकती है, क्योंकि हम ये दोनों लेंगे तो ये ये क्या करेगा, इसको भी रेडिकल में कन्वर्ट कर देगा। जब इसको भी रेडिकल में कन्वर्ट कर देगा तो ये रेडिकल और ये रेडिकल दोनों ज्वाइंट हो जाएंगे। देखिए ये तो ये मोइटी है और ये जो नया फ्री रेडिकल बनाया है इसने ब्लैक कलर से दिखा, ये और ये जब रिएक्ट किए तो ऐसा एक फ्री रेडिकल बनाए हैं और ये दोनों फ्री रेडिकल जुड़ गए। देखिए क्रॉस लिंकिंग हो गई। इसका काम क्या है, क्रॉस लिंकिंग कराने का। ये क्रॉस लिंकिंग कैसे करा रहा है, क्योंकि ये इसको रेडिकल जनरेट कर रहा है यहाँ पर। ऐसे ही दूसरा वाला भी, ये दो दूसरा वाला मॉलिक्यूल इसके साथ रिएक्ट करेगा तो इसके ऊपर भी जो रेडिकल जनरेट करेगा, ये वाला रेडिकल और ये वाला रेडिकल जब कंबाइन करेंगे तो यहाँ से सी एच टू और इसका सी एच टू, ये दोनों कंबाइन करेंगे तो क्या हो जाएगी, क्रॉस लिंकिंग। इस तरीके से क्रॉस लिंकिंग होगी और क्या बन जाएगा, सिलिकॉन रबर बनेगा। अब मैं आपको ये प्रोसेस को एक बार फिर दिखाती हूँ ताकि आप इसको और अच्छी तरह से समझ जाएं। देखिए हमने क्या लिया, cross linking agent benzoyl peroxide. Benzoyl peroxide पर जब सनलाइट पड़ी तो इसने क्या बनाया, फ्री रेडिकल। ये जो फ्री रेडिकल बना, इस फ्री रेडिकल ने पॉलीसाइलोक्सेन के साथ रिएक्ट किया। रिएक्ट करने के बाद क्या किया, ये तो इसने यहाँ से एच ले लिया एक, और ये क्या P H C H C O H बन गया, और यहाँ पर क्या बन गया, फ्री रेडिकल जनरेट हो गया। देखिए ये एक हो गया। ऐसे ही दूसरा लिया हमने, देखिए ये और ये रिएक्ट की, ऐसे ये और ये रिएक्ट किए, ये दोनों रिएक्ट करके एक फ्री रेडिकल जनरेट करेंगे इस तरीके का, यहाँ पर भी डॉट होगा, और एक फ्री रेडिकल जो है इन दोनों की रिएक्शन से जनरेट हुआ। तो इसका मतलब दो फ्री रेडिकल जब जनरेट हो गए तो ये दोनों जुड़ गए। अभी क्या बन गया, क्रॉस लिंकिंग। ऐसा ही कई सारे होंगे, एक नहीं, ये कई सारे मॉलिक्यूल होंगे जो ये और ये रिएक्ट करके फ्री रेडिकल बनाएंगे, और इस तरीके से आप देखेंगे चेन जुड़ती चली जाएगी और किसका फॉर्मेशन होगा, एक क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर, जिसे हम कहते हैं सिलिकॉन रबर। सिलिकॉन रबर के अगर यूजेस की बात करें तो इसकी प्रॉपर्टी अगर हम देखें तो ये हाई थर्मल स्टेबिलिटी होती है सिलिकॉन रबर की, लो टेम्परेचर परफॉर्मेंस होती है, कम टेम्परेचर पर ये अच्छी परफॉर्मेंस देता है। ऑक्सीडेशन प्रोन है, ऑक्सीडेशन इसका आसानी से नहीं हो सकता। केमिकल स्टेबिलिटी होती है इसमें, वाटर रिपेलिंग टेंडेंसी होती है इसकी, एंड हाई फ्लेक्सिबिलिटी होती है। इतनी प्रॉपर्टीज होती है इसकी। तो due to these properties, in properties की वजह से it can be used in automobile industry, cooking, baking, food storage, sports wears, footwears, undergarments, electronics, medical industry and home appliances. ये देखिए रेंज ऑफ यूजेस हैं इसके, इतने सारे यूज कर सकते हैं सिलिकॉन रबर के। तो इस तरीके से सिलिकॉन रबर एक इंपॉर्टेंट मटेरियल है जो कि डिफरेंट एस्पेक्ट्स में इसका हम यूज कर सकते हैं।
फोर्थ टाइप के जो सिलिकॉन्स हैं वो हैं सिलिकॉन रेजिन्स। तो सिलिकॉन रेजिन्स जैसा आप देख सकते हैं कि रेजिन की तरह ये बिल्कुल लास्ट ग्रुप है जहां पर आप देखेंगे क्रॉस लिंकिंग जो है वो कुछ अधिक होगी, तो इसलिए इनको हम सिलिकॉन रेजिन्स में रखते हैं। अब हम इनकी डिफरेंट प्रॉपर्टीज देखें और कैसे इनको प्रिपेयर कर सकते हैं। जो सिलिकॉन रेजिन्स होते हैं वहां पर क्या मिलेंगे, रिंग स्ट्रक्चर्स मिलेंगे। नंबर वन, जो इनके जो स्ट्रक्चर में जो डिफरेंस होगा विद अदर अदर सिलिकॉन्स वो क्या होगा, यहाँ पर रिंग स्ट्रक्चर्स होंगे and they have higher cross linking density than silicone rubbers. Cross linking बहुत जबरदस्त होगी, बहुत ज्यादा होगी, तो इसलिए इनको सिलिकॉन रेजिन्स के ग्रुप में रखते हैं। दूसरा, इसमें रिंग स्ट्रक्चर्स जनरेट होंगे। प्रॉपर्टीज जो है वो रेजिन की डिपेंड करती है upon R upon S I ratio. तो R upon S I ratio generally two to one होना चाहिए। अगर होता है तो पॉलीमर लेस फ्लूइड करेक्टरिस्टिक का होता है, लेस सॉल्युबल होगा एंड लेस फ्यूजिबल होगा। तो जो, जो आर एस, आर एस आई जो रेशियो है वो टू से वन के बीच में होता है। तो जब टू से वन के बीच में होगा तो पॉलीमर जो है लेस फ्लूइडिक करेक्टरिस्टिक का होगा, लेस सॉल्युबल होगा एंड लेस फ्यूजिबल होगा। अगर हम इसका प्रिपरेशन मेथड देखें तो इसके प्रिपरेशन मेथड में क्या करते हैं, मिक्सचर ऑफ क्लोरोसाइलेन्स लेंगे। जैसे हमने ट्राइक्लोरोमिथाइल साइलेन लिया, डाइक्लोरो डाईमिथाइल साइलेन लिया, ट्राइक्लोरो फिनाइल साइलेन लिया एंड डाइक्लोरो डाईफिनाइल साइलेन, ये, ये मिक्सचर लेंगे और इस मिक्सचर का हाइड्रोलिसिस करेंगे तो क्या होगा, रैंडम कंडेंसेशन होगा, रैंडम कंडेंसेशन होगा और रिंग क्लोजर होगा, क्योंकि ये क्या होगा, इसमें इतनी ज्यादा क्रॉस लिंकिंग होगी कि इसमें क्लोज्ड स्ट्रक्चर बहुत होंगे, ठीक है। तो ये सबको हमने मिक्स करना है साइलेंस को और हाइड्रोलिसिस करेंगे तो रैंडम कंडेंसेशन होगा, उससे क्या होगा, रिंग क्लोजर दिखाई देगा वहां पर। प्रिपरेशन के दौरान जो कुछ अनकंडेंस्ड साइलो साइनेलॉल ग्रुप्स होंगे, अब देखिए साइलेनॉल ग्रुप्स कहां से आएंगे, जो हमने क्या लिए थे, क्लोरोसाइलेंस लिए थे, वो हाइड्रोलाइज होंगे तो साइलेनॉल्स बनेंगे। उसमें कुछ ऐसे साइलेनॉल्स होंगे जो अनकंडेंस रह गए होंगे, जो कंडेंसेशन में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, वो इसको जो किसको, सिलिकॉन रेजिन्स को स्पेशल प्रॉपर्टीज देते हैं। और वो स्पेशल प्रॉपर्टीज क्या है, विस्कोसिटी की, and determine the shelf life of the resin. ये जो अनकंडेंस साइलेनॉल ग्रुप होते हैं, ये उसकी जो जीवन है, कितना देर वो रहेगा, कितने दिनों तक वो रहेगा, उसको बताते हैं। शेल्फ लाइफ एंड विस्कोसिटी को अफेक्ट करते हैं किसकी, जो, जो सिलिकॉन रेजिन होता है उसकी। अब कुछ ग्रुप्स देखिए, the groups like C two H five and C three H seven, अगर ये ग्रुप्स भी यूज किए जाएं वहां पर, कहां पर, सी एच थ्री की जगह पर अगर C two H five use करें या C three H seven use करें तो वो इसकी करेक्टरिस्टिक को कैसे चेंज करते हैं, ये रेजिन को सॉफ्ट करते हैं अगर ये वाले ग्रुप्स लें तो इंक्रीजेज सॉल्युबिलिटी ऑफ रेजिन, क्योंकि ये क्या करेंगे उसको नॉन पोलर की ओर इनकी जो सॉल्युबिलिटी है वो किसमें बढ़ाएंगे, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में। किसमें बढ़ाएंगे, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में, क्योंकि ये हाइड्रोकार्बन बिहेवियर इनका बढ़ेगा। अगर हम सी एच थ्री की जगह पर सी टू एच फाइव या सी थ्री एच सेवन डाल दें तो ये क्या करेंगे, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में सॉल्युबिलिटी बढ़ाएंगे रेजिन्स की। इंक्रीज वाटर रिपेलेंस, और क्योंकि ये हाइड्रोफोबिक ग्रुप्स हैं तो ये क्या करेंगे, वाटर रिपेलेंस को भी बढ़ाएंगे। तो जहां पर हमें वाटर रिपेलेंस की जरूरत है वहां पर हम सी टू एच फाइव या सी थ्री एच सेवन टाइप के ग्रुप्स को यूज कर सकते हैं, और ताकि हम इसको कहां पर यूज कर सकें, वाटर रिपेलेंस की तरह यूज कर सकें। तो डिफरेंट ग्रुप्स जो है वो डिफरेंट टाइप की करेक्टरिस्टिक्स देते हैं सिलिकॉन्स को। तो ये आप देख सकते हैं डिफरेंशिएशन, अगर C two H five and C three H seven है तो वो इसकी प्रॉपर्टीज को एकदम चेंज कर देंगे। अब देखिए अगर सी सिक्स से एच फाइव ग्रुप इन बढ़ा दिया जाए, सी एच थ्री की जगह पर अगर हम सी सिक्स से एच फाइव ग्रुप लगा दें तो फिर ये क्या हो जाएगा, रेजिन की रेजिस्टेंस टुवर्ड हीट हो जाएगी, हीट रेजिस्टेंस हो जाएगा। Resins can be copolymerized with phenolic polyesters और अदर रेजिन। अब ये जो रेजिन्स हम बना रहे हैं सिलिकॉन रेजिन्स, इनको दूसरे जो, जो हमारे जो ऑर्गेनिक कोपॉलीमराइज्ड जो पॉलीमर्स होते हैं उनके साथ भी इनको ट्रीट किया जा सकता है। जैसे फिनोलिक पॉलिएस्टर हैं और कुछ और रेजिन्स हैं, कौन सी रेजिन्स होंगे जो ऑर्गेनिक रेजिन्स, उनके साथ भी इनको ट्रीट करके नई तरीके के कंपाउंड बनाए जा सकते हैं। तो ये डिपेंड कर रहा है ग्रुप के ऊपर किसकी प्रॉपर्टी कैसी हो, और हम इन रेजिन से दूसरी रेजिन्स भी बना सकते हैं अगर हम दूसरी तरीके की रेजिन्स की रिएक्शन इनके साथ करवाएं तो। अगर हम सिलिकॉन रेजिन्स के यूज देखें तो silicon resins are used as electrical insulators. They are used for in lamination and they are also used to coat the cooking pans. तो ये थ्री मेन इंपॉर्टेंट जो काम है सिलिकॉन रेजिन के, इलेक्ट्रिकल इंसुलेटर्स लेमिनेशन में यूज किया जा सकता है and coating of cooking pans में। एक बार हम इस चैप्टर को थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं, इस लेक्चर को, कि हमने इसमें क्या क्या पढ़ा। हमने इसमें पढ़ा क्लासिफिकेशन ऑफ सिलिकॉन। सिलिकॉन्स दो तरीके से क्लासीफाई किया जा सकता है। एक तो उसको हम क्लासीफाई कर सकते हैं on the basis of linking of tetrahedral moieties, और दूसरा जो बेसिस होगा वो पॉलीमराइजेशन के एक्सटेंट पर डिपेंड करेगा। तो ये या तो लीनियर हो सकते हैं या चेन हो सकते हैं या साइक्लिक हो सकते हैं या क्रॉस लिंक्ड हो सकते हैं। ठीक है, लीनियर चेन एक ही बात है। और अगर हम देखें तो इनको हम चार तरीके से और डिवाइड कर सकते हैं on the basis of their polymerization. Number one are silicone fluids, then silicone gums, then silicone rubber and then silicone resin. तो अगर हम इसको देखें तो हम देखेंगे कि जो क्रॉस लिंकिंग की प्रॉपर्टी वो बढ़ती जाएगी और हार्डनेस भी बढ़ती जाएगी। जो फ्लूइड्स हैं वो लिक्विड टाइप्स होंगे और जैसे जैसे हम रेजिन की ओर बढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि उनकी जो, जो हार्डनेस है या आपके सॉफ्टनेस कम हो जाएगी, हार्डनेस बढ़ जाएगी। तो इनकी डिफरेंट प्रॉपर्टी के आधार पर हम इनको डिफरेंट फील्ड्स में यूज कर सकते हैं। और हमने इस चैप्टर में, इस लेक्चर में हमने उनके मेथड ऑफ प्रिपरेशन पढ़े और स्पेशली हमने जो एम्फेसिस दिया है वो गम्स की प्रिपरेशन में दिया है, क्योंकि वहां पर एक स्पेशल टाइप की प्रोसेस होती है, that is equilibration process, जहां पर जो साइक्लिक जो साइलोक्सेन्स हैं वो लीनियर साइलोक्सेन के साथ क्या होता है, इक्विलिब्रियम में होते हैं इन प्रेजेंस ऑफ एसिड और इन प्रेजेंस ऑफ बेस, और when we heat the cyclic polymers, they, they are in equilibrium with their, uh, linear polymers, linear siloxanes. Okay, so I think you got the point. आपको, आपको पता चल चुका है क्या क्या पॉइंट्स इसमें मेन है। और, uh, मेरे ख्याल में अभी काफ़ी आपके लिए, uh, इजी सिंपल हो गया होगा कि सिलिकॉन्स, uh, हमें एक, uh, जो पॉलीमर्स है उसको पढ़ने के लिए थोड़ी सी, uh, उसको, uh, उसको uh, हमको बनाना पड़ेगा इंटरेस्टिंग कि हम उसको कैसे पढ़ें। तो इंटरेस्टिंग बनाने में मैंने पूरे प्रयास किए इसे, ताकि आपको एकदम से समझ में आ जाए और आप इसको ग्रेस्प कर सकें। So thank you very much. Next, uh, जो लेक्चर होगा उसमें हम फिर फॉस्फोरस के पॉलीमर्स के बारे में पढ़ेंगे।